नमस्कार। बहुत से लोग क्या होते हैं, चतुर और चालाक होते हैं। ये चतुर और चालाक लोग हैं ना, पता है ना आपको, ये अपना काम ये चुटकी में निकाल लेते हैं। अपन देखते हैं यार वो अभी तो वहीं था आदमी और अभी वहां चला गया ना, अरे यार ये कर लिया, ये कर, मतलब अपने माइंड में एक आश्चर्य होता है, एक सरप्राइज होता है, अरे यार वो आदमी ऐसे कर गया यार, अरे यार उसने ऐसे कर लिया। पता है ऐसे लोग कौन होते हैं? ऐसे लोग चतुर होते हैं, चालाक होते हैं, जो सामने दिखते हैं कुछ और है और पीठ पीछे कुछ और कार्य करते हैं। वो मतलब अपने ही अपने कार्य करते रहते हैं और वो सडन बाहर निकल के आते हैं और अपन देखते हैं अरे यार उसने ये कर दिया यार, ऐसा लगता तो नहीं था यार, उसने वो कैसे किया यार, मतलब अपन सरप्राइज हो जाते हैं। ऐसे लोग चतुर और चालाक होते हैं। और चतुर और चालाक की एक सबसे बड़ी 3-4 विशेषता होती है। अगर आपको भी चतुर और चालाक बनना है ना, तो आपको भी ये कार्य करना होगा। आप भी दुनिया से कुछ अलग कर लोगे और सडन करोगे, लोग देखेंगे अरे यार उसने ऐसा कर दिया यार, अरे वाह कैसे, हाउ. ऐसे लोग हैं ना चतुर और चालाक होते हैं। चतुर और चालाक लोग ध्यान रखना, वो कभी भी अपनी कमजोरी किसी दूसरे को नहीं बताते हैं। चाहे अपना कितना ही अजीज क्यों ना हो, चाहे अपना कितना ही क्लोज क्यों नहीं हो, चाहे अपना कितना ही खासम खास क्यों ना हो, किसी भी व्यक्ति को अपनी कमजोरी नहीं बताएंगे चतुर चालाक लोग। इनको पता है और इनको पता रहता है कि आज ये मेरा कितना ही क्लोज है, लेकिन इन फ्यूचर में बाय the way कभी कभार कुछ मैटर हो गया या कुछ अनबन हो गई या कुछ भी ऊपर नीचे गाली गलौज हो गई या कुछ बात हो गई और इससे मेरी नहीं बनी, इससे मेरी दुश्मनी हो गई, तो ये लोग, यही लोग मेरी कमजोरी दूसरों को बताएंगे और मेरा फायदा उठाएंगे। इसीलिए चतुर चालाक अभी की नहीं सोचते हैं, फ्यूचर की भी सोच के चलते हैं कि इन फ्यूचर में ऐसा हो जाएगा तो क्या होगा, वैसा होगा तो क्या होगा। इसीलिए ये लोग है ना चतुर चालाक होते हैं, अपनी कमजोरी किसी दूसरे को नहीं बताते, चाहे वह व्यक्ति कितना ही खासम खास क्यों ना हो। ये चतुर और चालाक व्यक्ति, पता है आपको, ये हर किसी कार्य में, कोई सा भी कार्य हो, हर कार्य में अपना फायदा और अपना नुकसान देखेंगे। वो कभी भी इमोशंस में नहीं बहेंगे। उनको पता है कि अगर वो कोई कार्य कर रहे हैं, दूसरों के लेके भी कार्य कर रहे हैं, तो अगर उसमें फायदा होगा तो वो कार्य करेंगे उनका, बाकी नहीं करेंगे।
कोई सा भी कार्य करते हैं, भले वो अपने लिए करते हैं या दूसरों के लिए करते हैं, हर कार्य में, हर वर्क में प्रॉफिट देखेंगे उनका, लॉस देखेंगे। वो देखेंगे यार ये कार्य करने से मेरे को कितना प्रॉफिट होएगा, ये कार्य करने से मेरे को कितना नुकसान होगा, उसके बाद ही वो उस कार्य को हाथ लगाते, बाकी नहीं लगाते। ऐसे होते हैं चतुर चालाक लोग, हर कार्य में अपना नफा नुकसान देखेंगे। ये चतुर चालाक लोग होते हैं ना, किसी भी अवसर को हाथ से नहीं जाने देते। ये सामान्य से चल रहे होते चल रहे होते, ये हमेशा अवसर का देखते हैं, अवसर की राह देखते हैं। जैसे उनको अवसर मिला खिंचा खींच लेते। ये कोई सा भी अवसर अगर इनको आगे बढ़ने का मौका मिलता है ना, ये हाथ से नहीं जाने देते हैं। ये क्योंकि ये चतुर होते हैं, ये चालाक होते हैं, उनको पता है कि कहाँ अपन को मौका मिलेगा आगे बढ़ने को, कहाँ से अपन मतलब कुछ अर्न कर सकते हैं, कहाँ से कुछ अपना फ़ायदा दे सकते हैं। जैसे इनको फ़ायदा मिलता है ना, वो तुरंत पकड़ लेते हैं। ऐसे होते हैं चतुर चालाक। ये चतुर चालाक लोग पता है आपको किसी भी विवाद में नहीं पड़ते हैं। अगर उनको लगता है कि यार वहाँ जाने से अगर विवाद खड़ा हो सकता है, यार वहाँ जाने से लड़ाई हो सकती है, तो चतुर चालाक लोग होते हैं ना, उस जगह जाने से बचते हैं। उनको पता है वहाँ जाएंगे वाद विवाद होगा, अपना टाइम वेस्ट होगा और कोई कानूनी मैटर होगा या किसी पुलिस वाले लफड़े में पड़ेंगे, ऐसी जगह वो जाने से बचते हैं। जब मामला शांत होता है ना, तभी चतुर चालाक लोग वहाँ पहुँचते हैं। उनको पता है हाँ अब मामला शांत हो गया है, अब अपन को वहाँ पे जाना चाहिए। ये चतुर चालाक लोगों की सबसे बड़ी निशानी होती है। दो जने लड़ा रहे हैं, लड़ाने देते, वो उस विवाद में पड़ना पसंद नहीं करते, वो बस साइड में रहते हैं बस और देखते रहते हैं। जैसे विवाद शांत होगा वहाँ पहुँचेंगे। ये इनकी सबसे बड़ी निशानी है। क्यों? क्योंकि वो देखते हैं यार विवाद में पड़ेंगे, फालतू में इधर उधर जाना पड़ेगा, फालतू में किसी से दुश्मनी मोल लेनी पड़ेगी, फालतू में वो ऐसा काम करते नहीं, और वो देखा फालतू में टाइम वेस्ट करना पड़ेगा। इसीलिए ऐसे लोग कभी किसी विवाद में नहीं पड़ते हैं। चतुर चालाक लोग है ना, हमेशा सोच समझ कर फैसला लेते हैं। ये जो चतुर चालाक लोग होते हैं ना, ये अपन दूसरे लोग तो क्या करते हैं, कोई फैसला लेना है, छोटा मोटा फैसला लेना है, तुरंत ले लेते हैं, चलो चलो यार ये कर लेते हैं। चतुर चालाक लोग ऐसे नहीं करते। कोई भी डिसीजन लेंगे उनको भाई, भले ही वो डिसीजन छोटा हो या बड़ा हो, कोई सा भी डिसीजन लेंगे ना, उसको सोच समझ और 10 बार विचार करके लेंगे। उस डिसीजन में फ़ायदा देखेंगे, नुकसान देखेंगे और देखेंगे कि यार क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा है, तभी वो आगे चलेंगे। बहुत से लोग तो ऐसे डिसीजन ले लेते हैं, अरे यार वो कर लेते हैं, अरे यार वो कर लेते हैं, बस। लेकिन चतुर चालाक लोग ऐसे नहीं होते, हर चीज़ में अपना नफ़ा अपना नुकसान देखें। इसलिए चतुर चालाक लोगों की ये निशानियाँ होती है, इसीलिए दूसरे लोगों से अलग होते हैं। और कभी कभी ये बड़ा कार्य सामना करके आता है, अपन देखते हैं अरे यार ये यार ऐसे कैसे कर लिया यार, ये तो वो कर रहा था यार, उसने ऐसे कैसे कर लिया। ये चतुर चालाक लोग है ना, सडन बाहर निकल के आते हैं, सडन अपनी सफलता बताते हैं, धीरे धीरे नहीं बताते, एकदम लोगों को बताते हैं हमने ये किया, अंदर ही अंदर चलते, अंदर ही अंदर। इसीलिए चतुर चालाक लोग है ना, दूसरे लोगों से आगे रहते हैं।